हेलो बिवार्स, अल्कम टू माई चैनल तेकुक एफफ इंदेक्स बिलन, आज मैं आप लोकर से शेयर करना वाली हूँ, तेकुक फैन फिक्शन ब्लाइंडेड जेके और त्यांग एक दिस्ट्रे को किस किये जा रहे थे जेके आप त्यांग को बोलते हैं, त्यांग मैं खुद को नहीं रुख पाऊंगा, मुझे लगता है कि मैं आप इससे भी जादा आगे बानना चाहता हूँ, त्यांग बोलते हैं, नहीं, यहाँ पर इससब कुछ मत करो, मुझे लगता है तुम्हें रुख जाना चाहिए, औ और मैं यहाँ पर इस तब कुछ नहीं करना चाहता हूँ, ऐसे भी कुछ घंटो बाद हम दोनों की शादी होने वाले हैं, जेके बोलते हैं, लेकिन मैं तुम से अलग नहीं रह सकता हूँ, मैं तुम से बहुत ज़दा प्यार काता हूँ, क्या तुम मुझ से प्यार नहीं करत हैं, और बोलते हैं, जो कुछ भी करना है, घर पर जाकी कीजिए, यहाँ पर इस सब कुछ करना अलाओर नहीं है, और यहाँ पर एक कुछ देर में बारिश होने वाला है, तो आप लोगों को घर जाके इस सब कुछ कुछ करना चाहिए, ऐस भी मौसम बहुत अच्छा है, इ तो मेरा मन कर रहा है कि मैं तुम्हें और भी 기lek प्यार करें। इसी तरह से क्यूट बनते रहोगी। तो मैं खुद को कैसे रह फोगा। त्यान मसकिराता है जाते हैं तुम्हारा ध्यान कहा है। अच्छी से कार चलाओ। ठीक है। कि जयके बोलते हैं मेरा सारा ध्यान तो तुम्हारी तरफ है, आप क्या करें, तुम हो ही इतना beautiful, कि तुम्हें देखे बिना रहा नहीं जाता है, ठीक है, आप तुम्हारी बातों से मुझे मत उंचाओ, क्योंकि आप मुझे इतनी जल्दी नहीं मारना है, अच्छी तरह से ड्रैप करो, ठीक है, जेके बोते हैं, ऐसे बाते मत करो, क्योंकि मैं तुम्हें नहीं खो सकता हूँ, त्यांग, मैं तुम्हारी बिना नहीं रहा सकता हूँ, मैं तुमसे बहुत बहुत ज़्यादा प्या करता हूँ, त्यांग बोते हैं, समझ गया, और फिर वो दोनों घर जाते हैं, अब जब त्यांग को वो छोडने के लिए उसके घर के सामने आते है तो जेके का मन नहीं कर रहा था त्यांग को छोड़ के जाने का लेकिन त्यांग बोलते है अब जाओ तुम यहां से ऐसे भी हम तुनों की शादी कुछी घंट बात होने वाले है तुम यहां से जाओ जेके बोलते है क्या तुम मुझे अंदर आने के लिए नहीं कहोगे बाहर से मुझे निकल दोगे क्या त्यांग बोलते आप तुम्हें अंदर भी आना है जेके बोलते हाँ मुझे तुम्हारे घर देखना है क्या तुम मुझे अपने घर दिखाने के लिए अंदर नहीं बुलाओगे त्यांग बोते हैं ठीक है आजाओ लेकिन बहुत रात हो चुके है तुम्हें घर चलना चाहिए था जेकी बोते हैं ये भी तो घर ही है अगर मैं इही पर रुख जाओ तो तुम्हें कोई पॉब्लिम तो नहीं त्यांग मुसको राता है और कुछ नहीं बोते है जेकी भी त्यांग के घर पर रुख जाता है उसकी घर को देखने लगते हैं बोते हैं तुम्हारी तरह तुम्हारी घर भी बेडिवल है तुमने बहुत अच्छी तरीके से इसको decorate किया है मुझे बहुत अच्छा लगा त्यांग के साथ अब उसकी बेड रूम में जाते है त्यांग उसको कप्रे देते है फ्रिश होने के लिए लेकिन जेके बोलते है मैं ऐसे ही फ्रिश नहीं होगा अगर तुम मुझे किस नहीं करोगे तो पिर मैं कुछ नहीं करोगा पहले मुझे किस करो त्यांग बोलते है क्या अभी कुछ दिर पहले हम दोने किस किया था ना जेके बोलते है मुझे याद नहीं दुबारा से मुझे किस करके जरा बताना कि किस कैसे करते हैं त्यांग उसको बहुत ही प्यार से किस करते हैं जेकी बोलते हैं अब मुझे और भी जाने का मन नहीं कर रहा है अब मुझे कुछ और ही करने का मन है त्यांग उसको धक्का देके वाश्रूम भीज देते हैं और बोलते हैं जल्दी से जाके फिरिश हो जेके जब फिर्षू रहा था, त्यांग सूपय बैट्टकर जेके को देख रहा था, कि कि वो काचक्या बाना हुआ था और बाहर से सब कुछ देख डिखता है और जेके को तो पता भी नहीं, वो बहुत ही होट तरीके से नहा रहे थे और फिर shower की नीचे hot pose दे रहा है थे वो कि त्यांग के साथ क्या कारना है किस तरह से ये सब कुछ त्यांग बाहर से देख रहा था और शाय फिल करते हैं और मुस्कुराता है कि जेके की दिमाग में कितना naughty चीज़ चल रहा है तो वो ऐसा सोच रहा है जेके आप नहाने के बाद बहार निकलते हैं वो बात रूप पैना हुआ था उसकी शरीर से पानी की बूंद गी रहे थे त्यांग को एस सब कुछ देख के बहुत सदा hot feel होता है लेकिन वो कुछ नहीं बोलते है जेके बाहर आजाने के बाद बोलते ह जाओ अब तुम जाके फिरिश हो जाओ मेरा तो हो गया अब जल्दे से जाके फिरिश हो कि मेरे पास आजाओ त्यांग बोलते है क्या मतलब जेके बोलते है कुछ नहीं मैंने सिम एही कहा है कि तुम्हें जाके फिरिश हो जाना चाहिए जाओ जल्दे से जाके फिरिश हो त्यांग बोलते हैं, नहीं, मुझे नहीं फिरिश होना है, जेके बोलते हैं, जाओ न, ऐसा क्यों कर रहे हो, मुझे फिरिश करने के लिए भेज दिया, तुम खुद नहीं फिरिश होना चाहते हो, तुम बहुत गंदे हो, जाओ जन्दी से जाके फिरिश हो जाओ, और मेरे पस जदी से आजाना क्योंकि मैं तुम मिस्क कर रहा हूँ त्यांग बोलते हैं नहीं मैं ठीक हुए ऐसे ही मुझे नहीं जाना है जेके वाश्रूम की तरह आप देखके बोलते है ओ माई गौड इसका मतलब तुम बहार से सब कुछ देख रहे थे एक काच का बना हुआ है बहुत गलत बात है नट फैर और त्यांग की पास आजाते है उसको दिवा पे पुछ कर देते है त्यांग बोलते है ऐसा कुछ भी नहीं है मैंने जान बुछ के तुमारे सब एस सब कुछ नहीं किया है मुझे यादी नहीं रहा मैं तुम्हें बोलना तो चाता था लेकिन भूल गया था कि यह बहार से भी दिखता है इसमें मेरी कोई गलती नहीं लेकिन जेके बोलते है जूट मत बोलो तुमने जान बुछ के यह सब कुछ गया है इसके लिए तुम्हें पानिश्मिन मिलना चाहिए और त्यांग को दिवार पे पुछ कर देते हैं त्यांग बोल मैं जान बुछ के तुम्हें नहीं देख रहा था सच बूल रहा हूँ त्यांग के बात सुनके जेके बोलते हैं मुझे तुम पे एकी नहीं क्योंकि तुमने मुझे बताया नहीं है कि बाहर से दीता है तुम्हें एस सब कुछ नहीं करता तुम्हें मुझे देखी लिया है तो तुम्हें इसका पानिशमें तुम मिलना ही चाहिए अगर तुमने देखी लिया है तो मुझे भी मौका मिलना चाहिए तुम्हें देखने का और फिर त्यांग की सारे कप्रों को खोलने लगते है त्यांग उसको रूपने की कोशिश करते है लेकिन जेके उसकी कोई बात नहीं सुन रहा था उसको किस कर लेते हैं और उसको बहुत देर ता किस करते हैं त्यांग अब खुद को नहीं रुख बाते हैं तो जेके जो कुछ भी कर रहा था त्यांग के भी मर्दी था त्यांग उसको नहीं रुखते हैं जेके आप उसके पूरी खपरों को खूल देते हैं और फिर त्यांग की बोडी पर वो इस तरह से देख रहे थे कि बता नहीं वो आखों से ही सब कुछ करने का बहुत ही होट ताइगे से उसको छूँ रहे थे त्यांग बोते हैं इस तरह से मत करो मुझे शाइफिल हो रहा है लेकिन जेके कहा सुनता है जेके बोते हैं अभी तो शुरू हुआ है अभी और भी कुछ होना बाकी है और उसको किस करते रहते हैं उसकी गले पे एक लाब मर्क बना देते हैं बहुत ही दीपली त्यांग बोते हैं ऐसा मत करो क्योंकि मैं जब अपनी वैशन हाउस पर करते हैं त्यांग की बोड़ी अब रेड हो चुके थे जेकी की किस से अब एक कोनी भी खाली नहीं था जहां पे जेके ने किस नहीं किया है जेके त्यांग को बोलते हैं मैं तुम से बहुत ज़ता नाराज हूँ त्यांग बोलते हैं क्या हुआ अब तुम नाराज क्यों हो तुम जैसा चाहते हो तुम ये बैसा करने के लिए मौदा मिल रहा है तो तुम घुसा क्यों कर रहा है जे के बूलते है एई not fair तुम बिल्कुल भी कॉर्परेट नहीं कर रहा है तुमें भी तुम बो बुश्च कुछ करना चाहिए न और उसकी बॉड़ी पे भी किसकाना शुरू करते हैं जेके की हर एक बॉड़ी पार्ट पे वो बहुत ही जदा रीपली किसकाते हैं जेके बोते हैं तुम बहुत जदा नौटी हुआ तुम मुझे बोल रहे थे अब तुम क्या कर रहे हुआ त्यांग रुकने का नामी नहीं ले रहे थे वो जेटे को किस की एह जाती उपर से लेकर नीचे तक जेटे को किस करते है अब जेटेन को back PUSH कर दे और उसकी होटो पे बहुत ही रिपली किस करते हैं त्यांग की माउथ पर जीगे की ठांग से साथ काना शूर करते हैं अब एक दोनों की बीच में कोई भी गैप नहीं था एक दूसे के साथ ऐसे जूरे हुए थे कि इन दोनों को कोई अलग नहीं कर सकते हैं और यहापे जिमीन औ क्या तुम्हारी डैड ने कॉल किया था क्या कहा उन्होंने क्या वो गुसा कर रहे थे तुमने फोन की उठाया है अगर तुम्हें वो डाता है तो मुझे बहुत बुड़ा लगेगा कि तुम्हें मेरी बज़े से डात पड़े है जिमीन बोलते हैं ऐसा कुछ नहीं डैड कहा है तुम्हें घर लेकर जाने के लिए वो हम लोग को माफ कर दिया है यह उंगी बोलते है क्या तुम्हें पका एकिन है कि तुम्हारे डैड सच बोल रहा है उन्होंने तुम्हें माफ कर दिया है ऐसा तो नहीं कि वो जूट बोल रहा है तुमसे यह उंगी की बास हो कि नहीं accept किया है , अब हम दोनों को बापा जाने के लिए गाहा है तो हम दोनों को जाना होगा civ की नहीं भी बोते है ठीक है हम लोग कल सुबह को ही निखल जाते हैम आज आज से जीमिन खुश हो जाते हैं और यूणकी की हो टो पे केस करते हैं और बोलते हैं मैं तुम से बहुत ज़दा प्यार काता हूँ डैट चाहे कुछ भी बोले अगर वो हम दोनों की प्यार का एकसेक्ट नहीं भी करता फिर भी मैं तुमें कभी नहीं चोड़ता है होगी क्योंकि तुम में लिए बहुत ज़दा खास हो यूंगी बोलते हैं मैं जानता हूँ लेकिन अगर तुमाई डैट ने सिर्भ हम लोगों को हब भी बुलाने के लिए इसा कुछ कहा तू और फिर हम दोनों के एकसेक्ट नहीं किया हम दोनों की प्यार को जिमी बोलते हैं ऐसा नहीं है क्योंकि डैट कभी जोत नहीं बोलते है मैंने कभी भी उनको जोत नहीं कहते हुए देखा है अगर उनको हम दोने की प्यार को एकसप नहीं करना होता तो वो कभी हमें कॉल नहीं करते उन्होंने कॉल किया है इसका मतलब इस सज बोल रहा है और हमें चलके उनसे मिलना चाहिए क्योंकि डैट की तबियात ऐसे भी ठीक नहीं रहते है और मैंने जो किया है उसकी बज़े से डैट को बहुत ज़्या तकलिफ होंगे तो हमें जाके मावी मांग लेना चाहिए यूँगी बोलते हैं मैं तुम्हारे साथ हो तुम जो बोलोगे मैं बोही करूँगा जिमी बोलते हैं मैं तुमसे बहुत ज़्या प्यार करता हो यूँगी बोलते हैं मैं भी तुमसे बहुत ज़्यार करता हो क्योंकि तुम मेरे लिए बहुत ज़्या इंपोर्टेंट हो तुम्हारे बिना मैं एक सेकंड भी नहीं सो सकता हूँ अगर तुम्हारे डैट मुझे पसंद नहीं भी करते है फिर भी मैं यही कोशिश करूँगा कि तुम्हारे डैट की मैं पसंद दिदा बन सको और तुम्हारे डैट मुझे एकसेप्ट कर ले योगे बोते हैं क्यों नहीं करेंगे बिल्कुल करेंगे जरूर करेंगे क्योंकि वो हम दोनों को अलग नहीं रख सकते हैं और वो दोनों एक दोसे कहा करके सोजाते हैं सुबहा हो जाने के बाद, जेके का कॉल आते हैं, लेकिन वो फोन नहीं उठा रहे थे, जेहोब उसको बार बार कॉल की जा रहे थे, त्यांग बोलते हैं, तुम्हारा फोन उठाओ, तुम्हे फोन आ रहे है, जेके बोलते हैं, छोड़ो भी, मुझे कुछ नहीं उठाना है, मुझی सिर्थ तुम्हारे साथ रहना है त्यांग बोते हैं मुझे भी जाना है अगर तुम सोना चाहते हैं तो सो सकते हो मैं तैयर होके अपनी fashion house जाने वाला हो JK बोलते हैं तुम्हें घर पे रहके क्या करूंगा त्यांग बोते हैं मैं इसलिए कह रहा हूँ कि तुम्हें उठ जाना चाहिए और अपनी फोन को उठाना चाहिए जेके त्यांग की फूर हिट पे किस करते है और बोलते है बेबी तुम खुश तो होना कही तुम मुझसे नाराज तो नहीं कि मैंने तुम्हेरे साथ जो कुछ भी और फिर द्यांग उसको किस करके बोलते है नहीं मैं बिलकुल भी नाराज नहीं मैं भी तुमसे बहुत ज़ादा प्यार पाता हूँ और जो कुछ भी हुआ है मेरी मर्चे से ही हुआ है मैं तुमसे बिल्किल भी नराज नहीं लेकिन अब हम दोनों को भी काम पे जाना चाहिए क्योंकि ऐसे भी हम दोनों की शादी होनी वाले है और जिमी ने योंगे भी बापास आ रहे है जिमी ने मुझे मैसेस कर दिया है जेकर को बहुत गुसा आता है कि तुम जब जिमी की बात क्यों करते हो लेकिन क्या हुआ तुम जिमी की बारे में सुनके इतना गुसा क्यों कर रहे हो जेकर बोते है मुझे तुमारी मुँ में किसी और का नाम नहीं सुनना है मुझे बहुत ज़दा जेलिस फिर होता है दुबारा से इससे पुछ मात करना मेरे सामने ठीक है और किसी के साथ इतना ज़्दा कुलोज होने की ज़रुत नहीं हाँ ठीक है तुम्हारी सोल मिट शादी का लिया है लेकिन फिर भी तुम उसे दूर रहना जितना हो सके सब लोग उसे और तुम काम करना बंद कब करोगे त्यांग बोते हैं क्या? मैं काम करना बंद क्यों करोगा? यह मेरा सबना है यह फैशन हाउस को मैंने बहुत प्यार से इतनी दूर तक लेकर आया हूँ इसको बंद करने के लिए नहीं जेके बुत हैं लेकिन तुम्हारी इस फैशन हाउस के वज़े से सारी लड़किया तुम्हें घेर के रखते हैं मुझे अच्छा नहीं लगता है त्यांग ए बात सुनके बहुत ज़्याने में आ जाता है कि जेके क्या बोल रहा है क्या जान कुप मुझे लेकर बहुत ज़्यादा अफसेस है लेकिन अगर ऐसा है तो यह तो बहुत गलात बात है तो तो बो मुझे किसी के साथ बात करने में भी नहीं देंगे और मेरे फैशन हाउस पे कितने लोग आते हैं सब लोग मेरे साथ इतनी आच्छे से बात करते हैं, इतना कुलो जाते हैं, त्यांग जेके को कुछ बोलने वाले थे, कि जेके की दुबारा से कॉल आते हैं, जेके फोन को रिसिप करते हैं, और जेके को बोलते हैं, क्या हुआ, इतना सुबा सुबा मुझे कॉल करके दिस्ट नहीं है तो वो घुस्सा कर रहे है मैंने दाड़ जी को बोल दिया है कि कि तुम तो नहीं हो कहते है जिसे आजू? जेके जल्दी से उठ जाते है और बोलते हैं त्यांग मैं बाद में बात करूँगा तुम से ठीक है कीबू तयार हो कि जाने बाले थे कि पीछे मूलते हैं और त्यांग की फोर हेट पर किस करते है और बोलते हैं मैं तुम से जल्दी मिलूगा ठीक है मैं तुम्हें बहुत मिस करूँगा I miss you त्यांग बोलते I miss you too अब तुम जाओ So guys मैं यहाँ पर खातम कर रही हूँ अच्छा लगए तो like, comment, share कर देना और subscribe कर देना Thank you so much for watching